Hello and welcome to all of you. आज हम लोग साइंस class7 का अगला टॉपिक पढ़ेंगे। तो पिछले टॉपिक में हमने देख लिया था कि फिजिकल चेंज क्या होता है और इसका डेफिनेशन आपको लिखवा दिया गया था, फिजिकल चेंज क्या होता है, यहाँ तक हमने पिछले वीडियो में पढ़ा हुआ था। तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम पढ़ेंगे chemical change यानी रासायनिक परिवर्तन क्या होता है। तो आइए इसकी रीडिंग हम यहाँ पे शुरू करते हैं। A change in which you are quite, uh, familiar is rusting of iron. एक ऐसा परिवर्तन जिससे आप पूरी तरीके से परिचित हैं वो लोहे में जंग लगना है। If you leave a piece of iron in the open for some time it acquires a film of brownish substance. अगर आप लोहे के किसी टुकड़े को खुले में कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं तो इसके ऊपर एक भूरे रंग का एक ब्राउनिश जो है एक फिल्म, एक पतली परत इसके ऊपर लग जाती है, एक्वायर कर लेता है। और ये जो पदार्थ यहाँ भूरे रंग का होता है उसको क्या कहते हैं? This substance is called rust. इस सब्सटेंस को हम रस्ट कहते हैं, कहते हैं। And the process is called rusting. और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? रस्टिंग कहते हैं। आयरन गेट्स और ऑफ पार्क्स, जो पार्क में आयरन गेट्स होते हैं और फार्म लैंड्स होते हैं या फार्म लैंड कोई खेत है उसमें जो गेट लगा हुआ है। आयरन बेंच होता है kept in lawns and gardens. Almost every article of iron kept in the open gets rusted. तो बाहर कोई भी वस्तु अगर रखी गई है तो ये थोड़े दिन के बाद में रस्ट हो जाती है, इसमें जंग लग जाता है। At home you must have seen shovels and spades getting rusted when expose to the air. तो अपने घर में आपने जो है शॉवेल्स, शॉवेल्स और स्पेड को आपने देखा होगा, अगर कहीं पे रखा हुआ है तो इसमें रस्ट, अ, रस्टिंग शुरू हो जाती है। जो शावल होता है इसको हम बेलचा बोलते हैं हिंदी में, इसको आपने देखा होगा। ये ज़्यादातर जो, अ, किसी गिट्टी वगैरह को उठाने के लिए या बालू वगैरह, ये इस तरीके का एक इंस्ट्रूमेंट होता है इसे इस तरीके से। और इसमें हम हाथ से पकड़कर इसको जो है कोई भारी कोई सामान हो इसको हम ऊपर किसी ट्रॉली वगैरह में भरने के लिए इसका यूज करते हैं। आगे जो आपका स्पेड होता है, स्पेड का मतलब होता है कुदाल। स्पेड का मतलब क्या होता है? कुदाल। आपने देखा होगा एक ऐसा स्पेड होता है इस तरीके का, और एक स्पेड होता है जो साधारण सा होता है, खासकर हमारे यहाँ पे यूज होता है ये, ये इस तरीके का होता है। तो ये, ये दोनों आपके स्पेड कहे जाते हैं, कुदाल जिन्हें हम कहते हैं। तो ये दो तरीके के हैं। और श-, जो शावल है इसको आपने जाना। तो ये ध्यान रखना कि जो कोई भी घरों में अगर आपके शॉवल रखा हो या कोई स्पेड रखा है तो ये आपका क्या होता है, रस्ट हो जाता है जब भी इसको आप खुले में रखते हैं। इसमें दिया गया है एटमॉस्फेयर फॉर सम टाइम, तो इसको अगर एटमॉस्फेयर में कुछ दिन के लिए हम छोड़ देते हैं खुले में तो इसमें क्या होती है, रस्टिंग स्टार्ट हो जाती है। अब यहाँ पे आप देख पाएंगे जैसे लोहे की देखिए तमाम सारी सामान जो है यहाँ पे रखे गए हैं। देखिए कोई एक जाली यहाँ पे रखा हुआ है, ये कोई इस तरीके से सीढ़ी है, ये कोई टूटा फूटा सामान है यहाँ पे। ये देखिए कोई एक तस्तरी रखी है, यहाँ पे देखिए पुरानी कुर्सियों के कुछ जो लोहे रखे हैं, इस तरीके से तमाम सारी चीज़ें, फटी हुई चीज़ें, पुरानी चीज़ें यहाँ पे रखी गई हैं। सब के सब में देखिए आप बहुत ज़्यादा इसमें रस्टिंग हो चुकी है। अब यहाँ पे देखिए ये जो है आपको इसको थोड़ा सा जूम करके इधर बगल में दिखाया गया है। ये आपका कोई एक तस्तरी रखी गई है, इस तस्तरी में क्या है इसको यहाँ जूम करके इस बगल में आपको दिखाया गया है। अब देखिए इस तस्तरी में थोड़ी सी यहाँ पे बालू रखा हुआ है और इसके बगल में देखिए जो इसका पूरा ये इसका जो आयरन का जो मेड ये तस्तरी है ये पूरा यहाँ पे जंग लग चुका है, रस्टिंग हो गई है। तो ये रस्टिंग ऑफ आयरन यहाँ पे आप चित्र में देख पाएंगे, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई गई हैं। तो आगे इसमें हम रीड करते हैं in the in the kitchen, जो किचन होता है उसमें देखिए अ वेट आयरन पैन, कोई गीला जब लोहे का तवा होता है, often gets rusted if left in that state for some time. तो जो गीला तवा होता है अगर उसको कुछ देर के लिए हम बाहर रख देते हैं तो थोड़ी देर के बाद में इसमें रस्ट लग जाता है। इसमें भी ब्राउनिश कलर का जो एक सब्सटेंस फिल्म एक बन जाती है उसको हम रस्ट कहते हैं। रस्ट इज़ not iron, जो आपका रस्ट होता है एक्चुअल में ये आयरन नहीं होता है। जो आयरन है ये अलग चीज़ होता है और रस्ट जो है ये अलग चीज़ होता है। It is different from iron on which it gets deposited. तो ये डिफरेंट होता है जिससे यहाँ पे ये जो डिपॉजिट डिपॉजिट होता है उससे ये डिफरेंट होता है। आगे इसमें रीड करते हैं on which it on which it gets deposited. तो जो डिपॉजिटेड सब्सटेंस होता है ये थोड़ा सा ये आपका डिफरेंट होता है। Let us consider a few more changes where new substances are formed. तो चलिए हम कुछ और भी नए परिवर्तन को देखते हैं जहाँ पे न्यू सब्सटेंस आपका फॉर्म होता है, बनता है। तो यहाँ पे हम रीड करते हैं, इसको हम देखते हैं एक्टिविटी 6.6 में to be demonstrated by the teacher. Demonstrated मतलब होता है प्रदर्शित करना या दिखाया जाना। तो ये टीचर्स के द्वारा डिमॉन्स्ट्रेट करना है। अब चूँकि हम वीडियो से पढ़ रहे हैं तो डिमॉन्स्ट्रेट करना तो पॉसिबल है नहीं, तो इसको हम रीड करते हैं। आपको काशन दिया गया है, सावधानी सबसे पहले आपको बताई गई है। इसमें देखिए it is dangerous to look for a long time burning magnesium ribbon. तो मैग्नीशियम रिबन को अगर आप देर तक आँख से देखते रहते हैं तो ये डेंजरस है, थोड़ा हानिकारक है आँख के लिए। The teacher should avoid advise children not to stare at the burning ribbon. तो टीचर को क्या करना चाहिए, एडवाइस करना चाहिए, सुझाव देना चाहिए कि स्टेयर, स्टेयर का मतलब होता है टकटकी लगा के देखते रह जाना। तो एक साथ जब ये, ये एक्सपेरिमेंट हो रहा है तो इसको आप एक साथ नहीं देखेंगे, थोड़ा सा देख के फिर आँख को दूसरी तरफ आपको देखना शुरू कर देना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको क्या करना है, get a small piece of a thin strip of ribbon of magnesium. तो सबसे पहले आपको एक मैग्नीशियम के रिबन का ये एक पट्टी का पतला सा आपको पट्टी या टेप इसका लेना है। Clean its tip with sand paper. Sand paper से इसकी टिप को आप क्या करेंगे, साफ़ करेंगे। सैंड पेपर क्या होता है, एक कागज़ होता है।
और इसके ऊपर बालू जैसा खुरदरा पदार्थ को रखा जाता है। तो जैसे ये खुरदरा होता है तो जैसे लोहे अगर जंग लगा है उसको थोड़ा सा रगड़ देंगे तो वो साफ़ हो जाएगा। तो उसी तरीके से सैंड पेपर आपका होता है, कागज़ का टुकड़ा होता है, इसमें कुछ इस तरीके से बालू जैसा लगा रहता है। तो इससे रगड़ने के बाद जो मैग्नीशियम रिबन है थोड़ा सा चमकदार हो जाएगा, इसके ऊपर जो गंदगी रहेगी वो साफ़ हो जाएगी। तो इस सैंड पेपर का आप यूज करके इसके नोक को, एक टिप को, जैसे रिबन आपने लिया तो इस रिबन के इस किनारे को आपको साफ़ कर देना है। आगे देखिए, bring the tip near a candle flame, इसको आप एक कैंडल फ्लेम के पास में लेकर जाएंगे। आगे देखिए, it burns with a brilliant white, तो ये जो है जलता है with a brilliant white light, एक बहुत ज़्यादा अच्छे सफ़ेद प्रकाश से ये जलता है। When it is completely burnt it leaves behind a powder, powdery ash, तो जब ये पूरी तरीके से जल जाता है तो इसके पीछे क्या बचता है, पाउडरी, एक जो है राख का पाउडर एक बचता है, ऐश यहाँ पे बचता है, ये ध्यान देना है, ऐश का मतलब राख होता है। आगे देखिए, does the ash look like the magnesium ribbon, क्या जो यहाँ पे राख बना है क्या ये मैग्नीशियम के रिबन के जैसा दिख-, दिखाई देता है? तो निश्चित रूप से कोई भी पदार्थ जब हम जला देते हैं तो जलने के बाद जब उसका राख यहाँ पे नीचे बचता है तो राख बिल्कुल पहले वाले पदार्थ की तरह नहीं दिखता है। तो उसी तरीके से यहाँ भी होता है, जो आपका राख होता है वो मैग्नीशियम रिबन की तरह, मैग्नीशियम की पट्टी या धागे के जैसा नहीं दिखता है। आगे देखिए, the change can be represented by the following equation, जो यहाँ पे चेंज हो रहा है इसको हम नीचे एक इक्वेशन से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए पहले क्या होता है, मैग्नीशियम ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जो है जलता है और ऑक्सीजन और मैग्नीशियम मिलकर के मैग्नीशियम ऑक्साइड एम जी ओ बना देते हैं। ऑक्सीजन और मैग्नीशियम मिलकर क्या बना देते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना देते हैं। और इस तरीके से ये आपका एक नया पदार्थ यहाँ पे बन जाता है। मैग्नीशियम एक अलग पदार्थ है, ऑक्सीजन एक अलग पदार्थ है और दोनों मिल जाते हैं तो मैग्नीशियम ऑक्साइड एक अलग पदार्थ बनता है। जो राख आपको दिखाई देता है ये मैग्नीशियम ऑक्साइड होता है। यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात यहाँ पे आपको बताई गई है, the equations here are different from those of mathematics. In equations of this kind the arrow implies becomes. तो ये जो इक्वेशन होते हैं इनको हम केमिकल इक्वेशंस कहते हैं। इनको हम क्या कहते हैं, केमिकल इक्वेशंस कहते हैं। इसमें जो एरो होता है ये बता, ये आपको ये बताता है कि बिकम्स मतलब ये बन जाता है, यानी मैग्नीशियम और ऑक्सीजन मिलकर क्या बन जाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है। जो हमारा मैथमेटिकल इक्वेशन होता है उसके बीच में इक्वलिटी की साइन होती है, लेकिन जो हमारा केमिकल इक्वेशन होता है उसमें एरो का साइन होता है बीच में। ये आपको ध्यान देना है, ये मैथमेटिक्स से बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। मैथमेटिकल इक्वेशन में क्या होता है, हम जो लेफ्ट हैंड साइड होता है उसको ट्रांसपोज करके साइन चेंज करके राइट हैंड साइड में लिए जाते हैं, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं होता है। इसमें सिर्फ आपको ये बताने के लिए इक्वेशन बनाया जाता है कि कौन-कौन सी चीज़ें मिलकर के एक नया पदार्थ कौन सा बना रही हैं, ये आपको ध्यान देने के लिए सिर्फ यहाँ पे इसको बनाया जाता है।
आगे देखिए, no attempt should be made to balance chemical equations at this stage. तो यहाँ पे आपसे कहा गया है कि केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करने का कोई प्रयास अभी नहीं करना है आपको, क्योंकि अभी आप लोग सेवन्थ में हैं तो वो चीज़ आपके समझ में नहीं आएगी। अभी आपको शायद पता भी नहीं होगा कि केमिकल जो बैलेंस्ड इक्वेशन क्या होते हैं। तो इन सब बातों पे हम नहीं जाते हैं। हमको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन मिलकर एक नया पदार्थ बना देते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड कहते हैं। आगे इसमें रीड करते हैं, collect the ash and mix with a small amount of water. जो आपने राख है इसको आप कलेक्ट करिए, इकट्ठा करिए और एक थोड़े से पानी की मात्रा के साथ इसको आप मिक्स कर दीजिए। Stir the mixture aqueous solution well. जो एक्वस, एक्वस का मतलब होता है जलीय और सॉल्यूशन का मतलब होता है विलयन। एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें आपका पानी भी हो। एक सॉल्यूशन ऐसा है जैसे मान लेते हैं कि आपने सरसों के तेल को और सोयाबीन के तेल को एक साथ मिला दिया तो ये भी एक सॉल्यूशन बना, लेकिन ये इसमें, इसके अंदर पानी नहीं है तो ये जलीय घोल नहीं है। तो एक ऐसा घोल आपको बनाना है जिसमें पानी युक्त हो तो उसको हम एक्वस सॉल्यूशन कहते हैं। तो यहाँ पे जो राख है उसको आप पानी में अच्छे तरीके से घोल देंगे, इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। Test the mixture with a blue and red litmus paper. जो आपका मिक्सचर है इसको ब्लू और रेड लिटमस पेपर के साथ में आप इसको द, आपको इसको क्या करना है, चेक करना है। तो आगे देखिए, does the mixture turn red litmus blue. तो क्या ये जो मिक्सचर है ये रेड लिटमस को ब्लू टर्न, ब्लू में टर्न करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एस। जब आप ये जो राख है इसको घोल करके जब आप इसमें रेड लिटमस पेपर डालेंगे तो इसका कलर चेंज होकर क्या हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा। इसका अर्थ क्या होगा, आपने भी पिछले चैप्टर में पढ़ा है, अगर कोई रेड लिटमस किसी सॉल्यूशन में ब्लू हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि जो आपका सॉल्यूशन है वो कैसा है, बेसिक सॉल्यूशन है। उसकी प्रॉपर्टी कैसी होगी, बेसिक होगी, यानी ये एसिड नहीं होगा, ये क्या होगा, बेस होगा, सॉल्यूशन आपका बेस है। आगे देखिए, does the mixture turn blue litmus red. लेकिन जब आप इसमें क्या करेंगे, जब ब्लू लिटमस इस, इसमें आप डालेंगे तो ब्लू लिटमस में कोई कलर का चेंज नहीं होगा, वो ब्लू ही रहेगा। तो इसलिए यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि जो ऐश या राख जो बचा था मैग्नीशियम को जलाने के बाद में, वहाँ पे जो आपका सॉल्यूशन यहाँ पे बनेगा वो कैसा बनेगा, वो बेसिक सॉल्यूशन बनेगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैग्नीशियम रिबन बर्निंग, जो मैग्नीशियम का तार है ये आपका एक कैंडल जल रहा है यहाँ पे, और इस तार को हम एक टोंग से यहाँ पे पकड़ते हैं और ये इतना लंबा तार था और ये देखिए कितने तेज़ी से यहाँ पे जल रहा है और कैसा इसकी वाइट लाइट यहाँ पे दिख रही है आपको। तो ओवरऑल ये आपका यहाँ पे था। अब यहाँ पे देखिए इसको आगे रीड करते हैं। On the basis of this test how do you classify the aqueous solution acidic और बेसिक। तो इस टेस्ट के बेसिस पर हम इसको बेसिक सॉल्यूशन में क्लासीफाई करेंगे, क्योंकि एसिडिक होता तो ये ब्लू लिटमस को रेड कर देता, लेकिन इसने ब्लू लिटमस पे कोई कलर का चेंज नहीं दिया, रेड नहीं किया, इसने रेड लिटमस को बल्कि ब्लू कर दिया है।
आगे देखिए, on dissolving the ash in water it forms a new substance. जब इसको हम पानी में घोल देते हैं तब ये जो राख है, यानी राख क्या था, एम जी ओ, राख आपका क्या था, मैग्नीशियम ऑक्साइड था। और ये मैग्नीशियम ऑक्साइड को जब हम पानी में घोल देते हैं तब फिर से एक नया पदार्थ बना लेता है। The change can be written in the form of the following equation. तो जो नया पदार्थ पानी में घुलने के बाद ये बनाता है, इसको हम नीचे दो एक दूसरे केमिकल इक्वेशन से इसको लिख सकते हैं। देखिए, magnesium oxide and plus water H two O, it forms magnesium hydroxide. ये क्या बना लेता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है, M G O H two. इसको हम क्या रीड करेंगे, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। जैसे जो आपका मैग्नीशियम है इसको सिंपल फॉर्म में हम एम जी लिख देते हैं। जैसे कहीं पे डॉक्टर होता है तो उसको हम डी आर लिख देते हैं सिंपल फॉर्म में। उसी तरीके से मैग्नीशियम को हम एम जी लिखते हैं और पानी को एच टू ओ लिखा जाता है। तो ये आपका क्या हो गया, मैं M G O two magnesium hydroxide बन जाता है। तो यहाँ पे देखिए जो मैग्नीशियम ऑक्साइड था ये आपका एक दूसरा सब्सटेंस था, लेकिन यहाँ पे जब मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बना तो ये एक तीसरा सब्सटेंस बना। इसके पहले खाली खाली आपका मैग्नीशियम था। तो देखिए किस तरीके से यहाँ पे नया पदार्थ आपको मिलता जा रहा है। तो एक इस तरीके के चेंज को हम chemical चेंज कहते हैं, जिसमें कोई नया पदार्थ आपको बनकर मिल जाता है। आगे इसमें रीड करते हैं chapter five, magnesium hydroxide is a base. Magnesium hydroxide क्या है, एक बेस है। So magnesium oxide is a new substance, इसलिए मैग्नीशियम ऑक्साइड एक न्यू सब्सटेंस होता है, formed on burning the magnesium, जिसको मैग्नीशियम को जला के हम बनाए हुए थे। Magnesium hydroxide is another new substance. जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है ये एक अलग दूसरा पदार्थ होता है, formed by mixing a magnesium oxide with water. और मैग्नीशियम ऑक्साइड को जब हम पानी में मिला देते हैं तो ये एक अलग नया पदार्थ यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो इस वीडियो में हमने सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट यहाँ पे किया है। सबसे पहले हमने ये देखा कि कुछ ऐसे रिएक्शन होते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए जो रस्टिंग हुआ है, तो रस्टिंग में होता क्या है, पहले आपका क्या होता है, आयरन होता है, आयरन का सिंबल एफ ई होता है। तो ये आयरन जो है किस में बदलता जाता है, ये बदल जाता है F E two O three. ये जो है आपका आयरन ऑक्साइड में बदल जाता है और यही आयरन ऑक्साइड आपका ये जंग होता है। तो ये जो आपका आयरन ऑक्साइड बनता है ये नया कंपाउंड बन जाता है और ये आयरन नहीं रहता है। ठीक उसी तरीके से जब हम मैग्नीशियम ऑक्साइड को जला मैग्नीशियम को जलाते हैं तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है। तो मैग्नीशियम को जलाने से पहले एक नया पदार्थ मैग्नीशियम ऑक्साइड बना और जब हमने मैग्नीशियम ऑक्साइड को पानी में घोल दिया तब फिर से एक नया पदार्थ बन गया M G O H two, यानी जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बना एक और नया पदार्थ यहाँ पे बन गया। तो ये आपको ध्यान देना है कि जब हमने मैग्नीशियम को जलाया तो मैग्नीशियम से मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, मैग्नीशियम ऑक्साइड एक नया पदार्थ बना, और जब हमने मैग्नीशियम ऑक्साइड को पानी में घोला तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन गया। यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड जब पानी में घुला तो पानी के साथ रिएक्शन किया, chemical रिएक्शन किया और एक नया पदार्थ बना दिया जिसको हमने मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कहा। तो ये आपको ध्यान देना है। और आगे भी इसी तरीके के कुछ और भी रिएक्शंस हैं जिसमें कोई हमारा बेसिक सब्सटेंस एक नया पदार्थ बना देता है। तो इन सारे रिएक्शंस में जो नया पदार्थ बनता है इसलिए इसको हम कहते हैं केमिकल रिएक्शंस। यहाँ पे एक केमिकल चेंज हो रहा है, एक नया पदार्थ बन रहा है। जैसे पिछले, पिछले एक्टिविटी में आपको कागज़ के लिए बताया गया था कि कागज़ को जब हम काटते हैं तो ये कागज़ ही रहता है, ये कोई लोहे का टुकड़ा नहीं बन जाता है काटने के बाद में। यहाँ पे एक चेंज होता है, कागज़ पहले बड़ा टुकड़ा था फिर ये छोटा टुकड़ा हो गया। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जब मैग्नीशियम को जब हम पहले जला देते हैं तो पहले ये मैग्नीशियम होता है, लेकिन जलने के बाद ये मैग्नीशियम नहीं रह जाता बल्कि मैग्नीशियम ऑक्साइड हो जाता है। और इस राख को जब हम पानी में घोल देते हैं तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड भी नहीं रह जाता, ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है। और इस तरीके से यहाँ पे देखिए जो ये एक पदार्थ होता है वो बदल कर किसी दूसरे पदार्थ में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह के जो चेंज होते हैं उनको हम chemical चेंज कहते हैं। इसको और भी आगे कुछ और एक्सपेरिमेंट से हम इसको देखेंगे। अगले जो अगले वीडियो में हम यहाँ पे ये सिक्स पॉइंट सेवन एक्सपेरिमेंट को पढ़ेंगे और इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thanks for watching.